महाबीर जी स्वागत है आपका हाजी नमस्कार जी नमस्कार सर सर मेरे दो तिन श्वाल है आकिन जीयों से एक तो ये नुस्का बना रख्या है जी मनए ये स्वाप स्वाप जीरा दनिया में थीर ये दनिया इनका अच्छाए चीज़ों का ये काफी फाइदा करे रहा है मेरे जी जी और एक इम्मनिटी वाला उन्ना और सीर ये पिपलेर ये इनका भी बना रख्या है ये भी काफी फाइदा करे ये दो तो में ये नुस्के ले रहा हूँ जी और एक मैंने गोंचिया लिया था गोड़ों में पायों में कुल्यों में थोड़ा हा दरद था अकरन थी वो मेरा दूर हो गया लेकिन उसके बाद फिर आपके डिपार्टमेंट से तीन जड़ी बुटी बेजिए उन्हें मेरे पास वो यह बोले वह यह और खाओगे जब पूरा फरक होगा गोड़ों में कुल्यों में तो उसमें एक तो नाव है एक यह अस्वगंदा है और एक सूसरजान है कुछ इस तरह की तीन जी हमका पाउडर बना लिया वो कैशे ले रहे हैं क्या मेरे वो फाइदा करेंगे जी यह ब इसमें जितना यह सौसो ग्राम हैं अगर तो सौ ग्राम इसमें गौन सियाह भी मिलाकर पाउडर बना दे और एक ग्राम सुबह एक ग्राम शाम खाना शुरू करें दो टीन टाइम खाना पड़ता है तो यह आपको फिर हो सकता है दुबारे से तकलिफ ना होने दे समझ गे ना आपके आदा ये तीनों चीज़े 100-100 ग्राम और 100 ग्राम गौन सिया इसमें मिलाकर पाउडर बना लें और एक ग्राम दो या तीन टाइम खाने के बाद आप इसे इस्तिमाल कर सकते हैं